हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने प्रेग्नेंसी को कैसे केलकुलेट कर सकते हैं यानि कि आप जान सकते हैं खुद से अपने मुबाइल अप पर ही कि आपके बेबी का कितना मन्त हो चुका है और कितने मन्त पर आपकी डिलिवरी होनी है अगर आपको अपने लास पीरिट की डिट याद है तो आप उससे केलकुलेट कर सकती है तो सबसे पहले आपको यहां जाकर गूगल पर अपने मुबाइल पर गूगल अप में जाकर लिखना होगा प्रेग्नेंसी केलकुलेटर आप प्रेग्नेंसी केलकुलेटर जैसे ही लिखें हो जाती है देखें यह आ गया है अब यहां पर अपसे पूछ रहा है प्रेंग्णेंसी कैलेंडर एंड यू डेट केलकुलेटर यहां पूछ रहा है लास्व डेट अगर आपको फिरियर्ट का डेट पता है माल लीजे कि आपका लास्व डिसंबर के तीन तारीक को था तो आप तीन तारीक यहां पर set करके यहां पर set कर लेंगी और उसके बाद अभी तर अगर आपको period नहीं आया है तो 28 days हो गया है get the date अब यहां पर अगर आप click करती है तो आपको देखे यह पता देगा कि your baby is due on 9 September यानि कि 9 September के आपकी delivery date पताई जा रही है आपके pregnancy 5 week की है और progress जो है भी 13% का है यहां पर week by week week काउन से week में क्या progress है क्या week में क्या देख सकती है ऐसे आप करते करते किस week में आपका baby कितना grow करेगा सारी चीजे इस calculator के तुरू आप जान सकती है अगर आपको अपना last period का date याद है तो guys इससे हमारी जो life है आसान हो जाती है और हमें ही पता जल जाता है कि हमारा baby कितना grow कर रहा है हमारी delivery date क्या है बाकी आप डॉक्टर से भी concern करते रहिएगा धन्यवाद